हेलो वीवर्स वेल्कम बैक टी नाशनल वी इंडिया नीज चैनल और आये रोप करते हैं आज के टॉप ट्रेंडिंग ख़वरों की तरफ जैसा कि हम जानते हैं इन दिनों बॉलिवोड और टेलिविजन इंडस्ट्री में ने पोटीजन के खिलाफ जमकर अवाज उठाया जा बारे में जिसको सुनकर हर कोई हैरान रहे है दरसल सोफिया ने स्पोर्ट बहुई से बात करते भी बताया है कि ने पुटीजन बॉलिवोड में बेहत पुराना है अब बाहर से आने की वज़ा से सोफिया को इन सारे चीजों का वहत सामना करना पड़ा है और उन्होंने कहा मुझे कॉंप्रोमाइस करने के लिए कहा जाने लगा लेकिन जब मैं इन सारे बातों को दर्किनार कर अपने काम पे फोकस करने लगी तो मेरे सार कई सारे प्रोजेक्ट को दूसरों को दे दिया गया लेकिन इसके बाद भी मैंने बॉलिवूर्ट में अपना पाउंड जमा और Mr. Dajaj के लिए एक्तर करन पटेल को साइन कर लिया गया है लेकिन एक्ता कपूर को इसके लिए भारी कीमत चुकानी पड़ी क्यूंकि करन पटेल एक एपिसोर को पूरे करने के लिए तीन लात रुपे की डिमांड की है एक्ता ने करन को समझानी के कोशिश पी की और उनसे खबर के तरफ को रवाइरस का संक्रमन फैलता ही जा रहा है दिन प्रति दिन लागों तक यह संख्या पहुंच चुकी है और अब बॉलिवुट से फिर से एक को ना की बारे में खबर आ रही है दरसल आमिक खाने ट्वीट करके बताया है कि उनके घर में काम करने वाले और एक्टर ने बीमसी का सुक्रिया किया है कि उन्होंने तुरंथ ही एक्टर का मदद करते हुए कोरोना पेशिंस को क्वारेंटाइन कराया और तमाम मेडिकल फैसिलिटी अबलेबल कराई आयो रुख करते हैं हमारे आफ़ी खबर की तरफ जैसा कि हम जानते हैं पूरे ट सुषान के पिता से मिलने पटना कोंचे थे इस दोरान कई फोटो लगातार सोचल मीडिया पर वाइरल हो रही और सीखर सुमन ने कहा है कि मैं कुछ देर तक सुषान के परिवाल वालों के सांथ बैठा था लेकिन हमें एक शब्द भी नहीं कहा हम बस बैठ के एक दूसरे स मौन की रूप में दुख व्यक्त कर रहे थे मेरे हिसाब से दुख व्यक्त करने का सबसे अच्छा तरीका होता है मौन बता दे कि सीखर सुमन ने सुषान सिंग लाजपूद के आतना हत्या में सीबी आई जांच की मांग की है और उन्होंने सुषान को नया दिलाने के बॉलिवुड और टेलिवीजन से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले